मित्रों, ज्ञान दर्शन वन औषध चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको मदार के बारे में जानकारी देंगे। यह मदार का पौधा बहुत उपयोगी है। इसको हम लोग फालतू पौधा या जहरीला पौधा समझते हैं, लेकिन यह औषधीय गुणों की खान और औषधीय गुणों से भरा यह बहुत बीमारियों में काम आता है। मदार अकौआ बहुत उपयोगी है। इससे बाजीकरण दवाएँ बनाई जाती हैं। आज हम आपको इसके बारे में जानकारी देंगे। मित्रों, इस वीडियो में हमने मर्दाना कमजोरी के बारे में एक तिला तैल बनाने की विधि बतला बतलाने जा रहे हैं, जो औषधीय गुणों से भरपूर है। मर्दाना कमजोरी बचपन की गलतियों के कारण लिंग दोष हो गया है, इसके लिए हम आपको जानकारी देंगे। दोस्तों, जानकारी लेने से पहले हमारे चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, लाइक करें, ताकि हमारे द्वारा दी जा रही औषधि जानकारी आप तक सुचारू रूप से तो मिले। तो मित्रों, आइए जानते हैं मदार के फायदे। बवासीर में मदार के पत्तों का उपयोग बहुत फायदेमंद है। सूजन होने पर आयुर्वेद में मदार के पत्तों को एंटी इंफ्लेमेटरी माना गया है। मित्रों, जोड़ों के दर्द में मदार के पत्ते गर्म करके बांधने से दर्द से छुटकारा मिलता है। मदार के पत्ते से हो सकता है पैर दर्द और चोट और हड्डियों सूजन का इलाज। डायबिटीज़ में मदार के पत्तों को पैर के नीचे रखकर मोजे पहन ले, शुगर लेवल कम हो जाएगा। दाद खाज खुजली में मदार के पत्ते पीसकर बारीक पेस्ट बना लें और मदार के फूलों का रस मिला लें और इसी दूध भी मिला लें। अब इसे दाद पर लगाएं। इसमें मौजूद एंटी फंगल एंटी बैक्टीरियल गुणों के कारण यह इन्फेक्शन को कम करने में मददगार है। दोस्तों, यह बहुत ही फायदेमंद मगार पैर दर्द और एड़ी दर्द में आप मदार के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप पहले एलोवेरा जेल निकाल लें और इस जेल में हल्दी मिला लें, फिर पेस्ट ऑयल मिला लें <clears throat> और कैस्टर ऑयल मिला लें। तवे को उल्टा करके गर्म करें और पेस्ट को दर्द वाले स्थान पर लगाकर पत्तों को सहन के अनुसार कपड़े लपेटकर बांधने से आराम मिलेगा। मदार के दूध का सबसे बड़ा फायदा यह है कि अगर कहीं पर कांटा लग जाए तो इसके दूध को उस जगह पर लगाने से कांटा अपने आप निकल जाता है। अगर यह बाल झड़ रहे हैं तो मदार का दूध लगाने से <clears throat> बालों का झड़ना रुक जाएगा। इसका दूध लगाने से उंगलियों की सड़न से छुटकारा मिल जाता है। मदार बांझपन में उपयोगी है, महिलाओं के प्रजनन क्षमता को बढ़ाता है। सफ़ेद आक की जड़ या कोई भी आक की जड़ हो उसे छाया में सुखा लें और बारीक चूर्ण बना लें। यह एक गिलास गाय के दूध से एक <clears throat> या दो ग्राम की मात्रा में पाउडर का इस्तेमाल करने से बांझपन खत्म हो जाएगा। एक माह तक सेवन करें, निश्चित ही सफलता मिलेगी। मित्रों, सावन मास में सफ़ेद फूलों वाले मदार को भगवान शिव को या उनके फूल अर्पित किए जाएं तो बहुत ही फायदेमंद है। भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और समाज में स्थिरता, शांति और समृद्धि के लिए भगवान शिव को इसकी माला चढ़ाई जाती है। सावन में भगवान शिव अपने भक्तों पर विशेष कृपा बनाते हैं। जो मदार के पत्तों को या धतूर के फलों को चढ़ाते हैं वह भगवान शिव इनके ऊपर प्रसन्न होते हैं। मित्रों, यह आज हमने बहुत ही जानकारी अच्छी दी, दी है जो मदार के फायदे के बारे में है। शुक्रवार को मदार की जड़ को यदि स्त्री अपनी कमर में बांध ले तो निश्चित ही गर्भवती होगी। यह आजमाया हुआ नुस्खा है। प्रतिदिन नहा धोकर विष्णु सहस्त्र नाम का जाप करें। प्रतिदिन मदार पर जल चढ़ाने से सूर्य बाधा खत्म हो जाती है, सूर्य भगवान प्रसन्न होते हैं। आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण नुस्खा आप लोगों को मदार से बताएंगे। आप मदार की जड़ को आप मदार की जड़ को पानी में उबालें। जब दो लीटर पानी बचे तो जड़ को पानी से निकाल कर फेंक दें। दो किलो गेहूं डाल दें। जब गेहूं पानी पूरी तरह सोख लें तो उनको धूप में सुखा लें और आटा बना लें। फिर उसी आटे की रोटी इच्छा अनुसार गुड़ के साथ सेवन करें। खोई हुई ताकत वापस आ जाएगी। करीब दस दिनों में अपने जो खो दिया है वह फिर से वापस आ जाएगा और अपने जीवन में खुशियों की बहार महसूस करेंगे। यह रोटियां और भौरी बहुत ही ज़बरदस्त फायदेमंद हैं। घी लगाकर खाएं, बहुत ही फायदेमंद हैं। घी गुड़ के साथ खाएं। यह रोटी उस जो आटे की रोटियां हैं वो बहुत ही फायदेमंद हैं। मित्रों, आज हम आपको मदार से तैयार एक बाजीकरण तिला बताएंगे जो पुरुषों और हार्मोन्स की कमी, उत्तेजना, बीवी के पास जाते ही ठंडे पड़ जाते हो, लिंग में कठोरपन नहीं रह जाता है और साथ ही निराश हो जाता है। बचपन की गलती से जो हाथों से हिला कर कर अपना सामान खराब कर लिया है उसके लिए यह तेल रामबाण औषध का काम करता है। इस तेल में बहुत कारगर ज़बरदस्त ताकत है, जोश पैदा करने की क्षमता है। तो आइए बताते हैं। आप पहले मदार के पेड़ के पास जाएंगे और उससे करीब पाँच मिली यानी पाँच ग्राम मदार का दूध लाएंगे। फिर आप मित्रों शंकर प्रिय धतूरे के पास जाएंगे और उससे करीब अधपके <clears throat> करीब सौ ग्राम फल और यह कहेंगे, <clears throat> हे मदा हे धतूर देव शंकर प्रिय, हम आपको से कुछ फल लेने आए हैं और उनको अभिमंत्रित करके उन फलों को लाएंगे और सौ ग्राम फल ला करके <clears throat> आप स्टोव पर करीब 200 ग्राम कढ़ाई में तेल रखेंगे और जब तेल पूरी तरह से गर्म हो जाएगा तो उसमें यह फल जो 100 ग्राम फल हैं इनको कूट कर लुगदी बना लें और उस तेल में डाल दें। जब <clears throat> फल जलने लगे तो उसमें वह तेल भी डाल दें। मित्रों, एक वस्तु और आपको डालनी है, इसमें आपको थोड़ा सा अकरकरा मिला लें, जैसे कि पाँच ग्राम अकरकरा और पाँच ग्राम जावित्री। <clears throat> ईरानी अकरकरा लाना है मित्रों, पाँच ग्राम ईरानी अकरकरा और पाँच ग्राम जावित्री, दोनों चीज़ें इसमें मिला दें। और जब वह भी जलने लगे तो उसमें आपको वह जो मदार का पाँच एम एल दूध है उसको भी उसमें मिला दें। जब सारी चीज़ें खौलते खौलते बिल्कुल काली पड़ जाएं तो यह तेल उतार कर ठंडा हो जाने दें और ठंडा होने पर इसको जो है किसी बोतल में छान कर रख लें। मित्रों, उस तेल को ठंडा होने के बाद किसी बोतल में छान कर रख लें, भर कर रख लें। तिला तैयार हो गया है। अब आप कमज़ोर पड़ी नसों में से जान लाने के लिए यह तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। मित्रों, इसका इस्तेमाल करने के लिए अगर कोई आपके पास में आयुर्वेदाचार्य, आयुर्वेदिक चिकित्सक है, उससे सलाह अवश्य ले लें। मित्रों, एक बार फिर हम आपको बताने जा रहे हैं, आपको पाँच ग्राम लेना है मदार का दूध और मित्रों पाँच ग्राम जावित्री और पाँच ग्राम ईरानी अकरकरा और 200 ग्राम शुद्ध सरसों का तेल और 100 ग्राम धतूरे के फलों का लुगदी हुआ कूटा हुआ चूरा। फिर यह सब जलने के बाद आप छान कर रखेंगे, किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह लेंगे, फिर आप इसको यूज़ करेंगे। मित्रों, यह इस्तेमाल आप करने से आपके सभी प्रकार के लिंग दोष खत्म हो जाएंगे और इसके साथ साथ यह तेल बवासीर, गठिया, जोड़ों के दर्द, गंजेपन में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। निश्चित ही सफलता मिलेगी। मित्रों, आजमाया हुआ नुस्खा है, इसका प्रयोग करें, लाभ लें। आज के वीडियो में हमने आपको जो जानकारी दी है, अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो एक लाइक बनती है, एक लाइक अवश्य करें। आपके लाइक करने से हमारा मनोबल बढ़ेगा और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाने का मन करेगा। तो मित्रों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, धन्यवाद।